विस्किट्स टीवी मस्तिकी धारा रंग बिरंगी दुनिया ये है हमारा चानल हर उमर के बच्चों का प्यारा विस्किट्स टीवी हेलो बच्चूं आज मैं आपको पंचितंत की एक और नई कहानी सुनाऊंगी जिसका नाम है भूतिया पेड किसी जंगल में सभी जानवर मिलजुल कर रहते थे उसी जंगल में एक बहुत खना पेड भी था सभी जानवर उस पेड से दूर ही रहते थे क्यूंकि उन सब का मानना था कि उस पेड पर भूत रहता है एक दिन जंगल में भालू आया और वे रहने के लिए जगा डूढने लगा मैं इस जंगल में तो आ गया मगर अपनी गुफा कहा बनाऊ तब ही भालू को वो भूतिय पेड दिखता है यह जगा थोड़ी डरावनी रखती है पर यहाँ शान्ती बहुत है मुझे अपनी गुफा यही बनानी चाहिए भालू उस पेड के नीचे पहुचता ही है कि तब ही वहाँ बंदर और हाथी आ जाते है और भालू को वहाँ अकेला देखकर बंदर बोलता है अरे भालू भाई, तुम यहाँ अकेले क्या कर रहे हो? मैं यहाँ रहने के लिए गुफा बना रहा हूँ भालू भाई, तुम यहाँ अपनी गुफा नहीं बना सकते यह जगे सुरक्षित नहीं है सुरक्षित नहीं है? तुम कहना क्या चाते हो? हाथी भाई ठीक बोल रहे हैं इस पेड पर तो भूत रहता है तुम मेरे घर के नीचे अपनी गुफा बना लो वहाँ तुमें कोई परिशानी नहीं होगी अगर यह सच है तो मैं अपनी गुफा बंदर भाई के घर के नीचे ही बनाऊंगा तीनों वहाँ से चले जाते हैं भालू अपनी गुफ़ा ठीक उसी पेड के नीचे बनाता है, जिस पेड पर बंदर रहता था भालू निश्चिंद होकर वहां रहने लगता है एक दिन भालू जंगल में घुमने के लिए निकलता है घुमते घुमते वो उसी पेड के नीचे जा पहुंचता है अगर इस पेड़ पर भूत रहता है तो वह मुझे इतने दिन से दिखाई क्यूं नहीं दिया मुझे लगता है यहां जरूर कुछ गड़बड है भालू के ऐसा कहते ही पेड़ के उपर से आवाज आती है तुम यहां आतो गए हो लेकिन जा नहीं पाऊगे मैं तुम्हें खा जाऊँगा कौन है यहां? मैं इस पेड़ पर रहने वाला भूत हूँ भालू डर कर वहां से भाग जाता है भूत भूत भागो भागो अपनी गुफा में पहुँचकर भालू बंदर को बुलाता है अरे भाई, क्या हुआ? क्यों चिला रहे हो? मंदर भाई, मैंने अभी भूत देखा वही उस पेड़ के नीचे क्या? भूत? मैंने तुम्हें वहां अकेले जाने से मना किया था तुम अभी इस जंगल में नए हो और वो भूत तो बहुत खतरनाक है उसने पहले भी कई जानवरों को नुकसान पहुँचाया है मुझे तुम्हारी बात मान लेनी चाहिए थी आज के बाद मैं कभी भी वहां अकेला नहीं जाऊंगा भालू अब उस पेड़ के पास कभी अकेला नहीं जाता था एक दिन भालू को जंगल में एक गोरिला दिखता है लगता है ये गोरिला जंगल में नया आया है वरना आज से पहले तो मैंने इसे कभी नहीं देखा भालू उसके पीछे चल पड़ता है कुछ दूर जाने के बाद भालू देखता है कि गोरिला उसी पेड पर चड़ जाता है जिस पेड़ पर भूत रहता है ये देखकर भालू बंदर के पास जाता है बंदर भाई, मैंने अभी अभी ये गोरिले को भूत वाले पेड़ पर चड़ते हुए देखा शायद वह इस जंगल में नया है पर गोरीला को तो उसकी दुष्टता के कारण काफी समय पहले इस जंगल से निकाल दिया गया था तो फिर वो जंगल में क्या कर रहा है और उस भूत बाले पेड़ पर क्यों चड़ गया क्या वो नहीं जानता कि उस पेड़ पर भूत रहता है बंदर सोच में पढ़ जाता है वैं समझ जाता है कि पेड़ के भूत के पीछे कोई गहरा रास चुपा है बंदर रात को भूतिया पेड़ के पास ही एक पेड़ पर चड़कर छुपकर चिलाता है अरे वाख पौत दिनों के बाद किसी गोरीले की कुश्बू आ रही है आज तो पेड़ भर कर खाऊंगा और यह गोरीला तुम मुझे देख भी नहीं सकता क्योंकि मैं तो भूत हूँ गोरीला यह सब सुनकर डर जाता है वैं सभी जंगल की जानवरों को इकठा करता है फिर वैं उन्हें सारी बात बताता है बंदर अभी भी उसी तरह से चिला रहा होता है आज तो मैं गोरीले का मास खाकर ही पेट भरूँगा पर भूत तो इस पेड़ पर रहता था तेर अवाज उस पेड़ से कैसे आ रही है माहराज पेड़ पर कोई भूत नहीं रहता आपने मुझे जंगल से निकाल दिया था इसलिए मैं इस पेड़ पर आप सबसे छुपकर रहता था सभी जानमरों को मैंने ही भूत बनकर डराया था जिससे कोई मुझे देख ना सके लेकिन अब यहाँ सच मुझ का भूत आ गया है यह सब सुनते ही बंदन नीचे आता है और सब को बताता है यहाँ कोई भूत भूत नहीं रहता पेड़ पर रहने वाले भूत का सच सामने लाने के लिए ही मैं भूत बनकर इसे डरा आ रहा था ठीक वैसे ही जैसे इसने हम सब को डराया था गुरिल्ले का जूत पकड़ा जाता है और उसे जंगल से बाहर निकाल दिया जाता है इस तरहां सभी जानवरों को भूतिया पेड़ से छुटकारा मिल जाता है और वैस अब खुशी से बिना डरे जंगल में रहने लगते है तो बच्चों इस कहानी से हमें ये शिक्षा मि कि हमें डर का सामना पहादुरी से करना चाहिए